बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम Rhinoplasty Review करेंगे। आ, मेरे क्लाइंट मुनीर हुसैन, जिसका ताल्लुक डेरा गाज़ी ख़ान से, ये दुबई में होते, तो ये एक हफ़्ता पहले आया था, इसकी नाक का ऑपरेशन हुई है। आज हमने पट्टी हटाई है, अब दोबारा इस पर मैंने पट्टी करनी है, लेकिन वीडियो के लिए हमने इसका नाक खुला छोड़ा है। तो मुनीर हुसैन, इसका मज़ा इसलिए आया कि इसके साथ एक छोटा बच्चा आया हुआ है और वो इस टाइम वीडियो बना रहे हैं और साथ में इसकी वाइफ भी आई हुई है। तो ये आठ दिन ये इधर ही हमारे हॉस्पिटल पे इन्होंने स्टे किया, वहाँ पे पड़े हुए थे और इमरजेंसी वार्ड में ले, मैंने कहा होटल चले जाओ, लेकिन ये नहीं जा, मैंने कहा बस इधर ही लेट जाओ। तो मुनीर हुसैन मुझे इसने ख़ुद कहा था कि सर फिर वीडियो साथ बनाऊंगा। तो हमें खुशी होती है कि अगर कोई आपको पॉजिटिव फीडबैक देता है, इससे ये फ़ायदा होता है कि डेरा गाज़ी ख़ान के या दूसरे बलोच लोग इसको देखते हैं तो वो भी कहते हैं, उसकी ट्रस्ट डेवलप होती है कि हाँ ये आया था और इसने ख़ुद बोल दिया कि अच्छा है। Rhinoplasty के बारे में अक्सर मैं वीडियोज़ में इस एक्सप्लेन कर चुका हूँ ऑलरेडी, लेकिन लोगों का मेन कंसर्न होता है प्राइस का। तो Rhinoplasty में मेरे क्लिनिक पे मैं अगर आप लोग देख लो फेसबुक पे, आप लोग कमेंट्स में पूछते हो कि सर ट्रांसप्लांट की क्या प्राइस है, तो मैं लिख देता हूँ कि इतना प्राइस है। हम इनबॉक्स में नहीं बुलाते, हम कहते नहीं रेट सबके लिए एक जैसा होना चाहिए और क्लियर होना चाहिए। कोई तरीका नहीं है कि आप उसको बोलो क्लिनिक आ जाओ चेकअप कर लेते हैं। हाँ पहले से रेट बता दो, जो कोई आता है तो उसको पता होता है और कोई अफोर्ड कर सकते हैं तो या उसी के मुताबिक मैनेज कर लेता है। तो Rhinoplasty की प्राइस आजकल मेरे क्लिनिक पे 180 से शुरू होते हैं 220 तक है और इसके अलावा बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो तो 250 तक भी चली जाती है, वो डिपेंड करते हैं कंडीशन पे। और मिनिमम प्राइस 180,000 है। तो ये प्राइस का क्वेश्चन इसलिए मैंने पहले से बता दिया था कि आप लोग फिर कमेंट में फिर प्राइस ना पूछे। तो <clears throat> मुनीर का जो नाक है आप लोग देख रहे हो, इसका थिक स्किन है, सेबेशियस स्किन है, ऑयली स्किन होता है। इसकी जो रेडिक्स थी बहुत डीप थी, इसका मैं आप लोगों को बिफोर वाला इसके साथ अटैच करूँगा ना, इसका इसको रेडिक्स बोलते हैं। ये बहुत डीप थी इसकी, जिसकी वजह से इसका नाक का पूरा शेप ख़राब हुआ था, टेढ़ा हुआ था, ये टिप भी इसका नीचे था। लेकिन इसका इशू है कि ये थिक स्किन है, थिक ऑयली स्किन है, इसमें रिज़ल्ट क्रिएट करना बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है हमारे लिए, आ, क्योंकि पतले स्किन में आप नीचे से थोड़ी सी भी चेंजेस करो तो बाहर नज़र आएंगे, और थिक स्किन में आप अंदर से बहुत चेंजेस करो तो बाहर की तरफ बहुत कम नज़र आएगा। तो थिक स्किन में मेरा मतलब है कि रिज़ल्ट प्रोड्यूस करना बहुत डिफ़िकल्ट होता है। और इसकी जो सर्जरी थी उसका ड्यूरेशन भी थर्टी मिनट्स दूसरे लोगों से ज़्यादा होता है जिसका स्किन थिक होता है।
आ, तो इसका मैं आप लोगों को दिखाता हूँ लेटरल व्यू में, आप लोग देख लो इसका डार्सम कैसे बना हुआ है, माशाल्लाह बहुत प्यारा है। नाक मोटा है अभी ये, क्योंकि स्वेलिंग है, अभी आठवां दिन है इसकी सर्जरी का, पट्टी मैंने थोड़ी जल्दी खोल दी। इसका टिप देखो किस एंगल में, और साथ में नास्ट्रल की जो शेप है वो आप लोग देख सकते हो। ये बिफोर वाला हम साथ में अटैच करेंगे, लेकिन इस Review में मैं इसमें नहीं इंटरेस्टेड कि आप लोगों को रिजल्ट दिखा दो। इसमें मुनीर हुसैन का जो मोहब्बत है कि इसने मेरे लिए एक हफ़्ता पूरा इधर गुजारा कि मैं आपके साथ वीडियो बनाऊंगा, ये मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल है। जी मुनीर हुसैन इधर लगा। हाँ हाँ।
जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीर हुसैन है। मेरा ताल्लुक मेरा ताल्लुक डेरा गाज़ी ख़ान से है और मैं दुबई में रहता हूँ। मैं डॉक्टर हबीबुल्लाह शाह, डॉक्टर मोहम्मद राशिद और इनका स्टाफ औरंगज़ेब, मोहम्मद इकबाल, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे इतनी इज़्ज़त दी और मेरा कामयाबी से ऑपरेशन किया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहला जो सवाल होता है लोगों का, वो ये पूछेंगे मुझसे कि मुनीर हुसैन आपका जो है ना राब्ता कैसे हुआ डॉक्टर साहब से, क्या आप दुबई में नहीं करवा सकते थे या आप पंजाब में डेरा गाज़ी ख़ान में सर्जरी नहीं करवा सकते थे? बिल्कुल अच्छा सवाल है इनका, लेकिन बात यह है, मैं जब शुरुआत की देखने की वीडियो डॉक्टर साहब की, सबसे पहले तो एक इंडियन का चैनल था, मैंने उस पर वीडियो देखी, उसका Review देखा, मैंने वहाँ राब्ता करने की कोशिश की। तुम्हें पता है इंडिया का जल्दी हमें वीज़ा नहीं मिलता। फिर मैंने कोशिश की कि मैं कोशिश करूँ कि हमारे जो पाकिस्तानी डॉक्टर हैं, बहुत अच्छे अच्छे डॉक्टर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जब मैंने डॉक्टर साहब की वीडियो देखी, इतना अच्छा रिस्पांस मिला मुझे, इतनी इतनी अच्छी इनकी वीडियो लगी कि मैं बस सोचने पर मजबूर हो गया कि जितना जल्दी हो सके मैं सर्जरी कराऊं। दिसंबर और जनवरी में मेरा राब्ता हुआ, फरवरी में मैंने पैसे सेंड किए, मार्च की तेरह तारीख को मेरा अल्हम्दुलिल्लाह ऑपरेशन हुआ। आज आप देख सकते हैं आठ दिन हो गए मेरे ऑपरेशन को। मैं बहुत ज़्यादा डॉक्टर साहब का शुक्रगुज़ार हूँ और जितने भी दोस्त आना चाहते हैं पेशावर में, लोग सोचते हैं यार वहाँ के हालात ऐसे हैं कि हम जाएं ना जाएं, वहाँ होटल का निज़ाम या डॉक्टर साहब के पास रहने का निज़ाम, रहने का जो है मेरे भाई वो तो है होटल, ठीक है ना। ये तो मोहब्बत थी डॉक्टर साहब की जो आठ दिन दस दिन पाँच दिन मैं इसके उधर क्लिनिक पे हॉस्पिटल पे रहा। तो इधर आने में किसी किस्म की टेंशन नहीं है, टैक्सी पे बैठो सीधा लाहौर अड्डा है, उधर से इसका क्लिनिक डॉक्टर साहब का आठ किलोमीटर दूर है और इनके मुनासिब प्राइस हैं। तो मैं जितने भी दोस्त हैं मेरे जानने वाले हैं, वैसे मुझे बहुत सारे की जानते हैं, मुन्ना शिकारी मेरा नाम है। उम्मीद काफ़ी है आप लोगों को यो ये वीडियो पसंद आई होगी और उम्मीद काफ़ी है आप डॉक्टर साहब के क्लिनिक का चक्कर लगाएं।
और इनके हॉस्पिटल का और क्लिनिक का दूसरा जहाँ पे हम उतरते हैं अड्डे पे, लाहौर अड्डे पे, अड्डे से लेकर इनके हॉस्पिटल तक 18 किलोमीटर है टोटल। पहले इसके क्लिनिक पर आना पड़ेगा आप लोगों को, वो आठ मिलो आठ किलोमीटर का सफ़र है। सिटी टावर है जहाँ पे डॉक्टर साहब का क्लिनिक है, सिटी टावर में है इनका क्लिनिक। तो उम्मीद काफ़ी है हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ डॉक्टर साहब का, तह दिल से शुक्रगुज़ार हूँ, कसम से मैं बहुत खुश हूँ। मेरा नाक बिल्कुल टेढ़ा था और बिल्कुल नीचे था, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आप ख़ुद Review देख सकते हैं इंशाअल्लाह। शुक्रिया डॉक्टर साहब।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, मुझे ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि मुनीर हुसैन इतना अच्छा Review देगा, आ, क्योंकि बलोच मेरे बहुत दोस्त थे, बुगटी से, डेरा बुगटी से आते, तो वो लोग अक्सर बात नहीं कर सकते उर्दू में, लेकिन माशाल्लाह मुनीर ने बहुत ही अच्छा Review दे दिया और उम्मीद है कि इसका Review आप लोगों को पसंद आया होगा और हेल्पफुल होगा। Review इसलिए होता है कि आने वाले जो मरीज़ होते हैं उसके लिए मैं रिकॉर्ड कराना चाहता हूँ। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।